फिट रहेगा इंडिया तो सुपरहिट रहेगा इंडिया। सतहत्तर साल पहले अंग्रेजों से आजादी के लिए भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था, कामयाबी भी मिली। अब आजादी के बहत्तर साल बाद एक नया आंदोलन शुरू होने जा रहा है, Fit India movement. Fit सभी रहना चाहते हैं, फिटनेस की कीमत भी समझते हैं, लेकिन ये पहली बार है जब देश में फिटनेस एक आंदोलन बनने जा रहा है। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सुबह दस बजे Fit India Movement का उद्घाटन करेंगे। पीएम पूरे देश को शपथ भी दिलाएंगे कि देश फिट रहने के लिए जो बन सकता है वो करेगा। Fit India Movement सिर्फ एक दिन का आंदोलन नहीं है, पूरा देश इससे जुड़ रहा है। सरकार ने भी इसे एक एक शहर और गांव कस्बे तक ले जाने की तैयारी की है।
रात में देर तक जागने के बजाय सुबह चार बजे उठा करो। सुबह सुबह माइंड फ्रेश रहता है, पढ़ाई अच्छी होती है। सुबह सुबह उठो, बाहर खुली हवा में जाओ, थोड़ा घूमो टहलो, ऑक्सीजन लेवल अच्छा रहता है सुबह। फुल टाइम मोबाइल में मत लगे रहा करो, शाम को थोड़ा बाहर जाओ, खेलो कूदो, थोड़ा फिटनेस भी देखो अपनी। साइकिलिंग और स्विमिंग से बढ़िया और कोई कसरत नहीं है इस दुनिया में। लेकिन आदमी आलस तो छोड़े अपना। जल्दी उठकर जिम नहीं जा सकते, थोड़ा योग भी कर लो। पांच से दस मिनट लगते हैं, घंटों का काम नहीं है। ये हिंदुस्तान में पारंपरिक यानी पीढ़ियों से चले आ रहे वो लेक्चर हैं जो अमूमन हर घर परिवार में सुबह से शाम तक सुनने को मिल जाते हैं। पुरानी कहावत है कि जान है तो जहान है। एक और भी जुमला है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ दिमाग बसता है। पहली बार फिटनेस आज से इंडिया में नेशनल मूवमेंट बनने जा रही है, Fit India Movement, जिसका ऐलान PM Modi ने मन की बात में किया था।
आप सभी को याद होगा कि उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस अवसर पर हम देश भर में Fit India Movement लॉन्च करने वाले हैं।
गांधी जी का क्विट इंडिया मूवमेंट अंग्रेजों को भगाने पर था। PM Modi का Fit India Movement भारत में आलसी सुस्ती को भगाने पर है। इंडिया फिट रहेगा तभी तो हिट रहेगा।
उनतीस अगस्त का इंतजार कीजिए, मैं खुद उस दिन विस्तार से विषय में बताने वाला हूं और आपको जोड़े बिना रहने वाला नहीं हूं, क्योंकि आपको मैं फिट देखना चाहता हूं।
Fit India Movement की शुरुआत PM Modi सुबह दस बजे दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में करेंगे। Fit India Movement की शुरुआत के लिए खास तौर पर मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन उनतीस अगस्त का दिन चुना गया है। मूवमेंट की शुरुआत करके PM Modi देश को फिटनेस पर संदेश देंगे। PM Modi देश को फिटनेस पर काम करने की शपथ भी दिलाएंगे। ये कार्यक्रम देश भर के कॉलेजों में लाइव टेलीकास्ट किया जाएगा। Fit India Movement की शुरुआत पर देश भर में कई जगहों पर आज एक साथ कार्यक्रम होंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एक सपना है कि भारत को शक्तिशाली बनाना है तो हर भारतीय को फिट होना होगा। अगर हम फिट नहीं होंगे तो हम देश को मजबूत नहीं बना सकते हैं।
और जो फिट इंडिया का जब बात करते हैं तो ये खेल से ऊपर है, चाहे आप कोई स्पोर्ट्स खेले ना खेले, लेकिन आपको फिट रहना है और फिट रहना कोई बहुत ही मुश्किल काम नहीं है।
पीएम नरेंद्र मोदी ने जैसे योग की पहले नेशनल फिर इंटरनेशनल ब्रांडिंग की, उसे इस मुकाम तक पहुंचाया कि दुनिया न सिर्फ योग करती है बल्कि योग दिवस मनाती है। ठीक उसी तर्ज पर Fit India Movement को भी सरकार बड़े पैमाने पर प्रमोट कर रही है।
बिना मेहनत के, ज्यादा प्रेशर नहीं, ये करके उसके बाद हम कुछ पुशअप भी कर सकते हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं करते हुए आराम से, ये आराम से दस बारह पंद्रह।
PM Modi के स्वास्थ्य भारत अभियान का अपग्रेडेड वर्जन भी मान सकते हैं Fit India Movement को, जिसका एकमात्र लक्ष्य है इंडिया को फिट बनाना। क्योंकि जब आलस और बीमारी दूर रहेगी तभी इंडिया फिट होगा और जब फिट होगा तो सुपरहिट होगा।
That effort and you will see the change. स्वस्थ रहो, मस्त रहो. This is my mantra.
Fit India movement में खेल मंत्रालय के अलावा केंद्र सरकार के ग्यारह और मंत्रालय भी मिलकर साथ काम करेंगे। मूवमेंट में राज्य सरकारों को भी जोड़ा गया है। बॉलीवुड से लेकर बिजनेस वर्ल्ड और खेलों की हस्तियां भी Fit India Movement से जुड़ रही हैं। बॉक्सर मैरी कॉम ने समुद्र के किनारे सुबह सुबह दौड़कर बताया कि फिट कैसे रहें। वहीं बॉक्सर मनोज कुमार ने फिटनेस के लिए एक टफ एक्सरसाइज करके मैसेज दिया। अपनी फिटनेस के दम पर भारत को पहली बार बैडमिंटन में वर्ल्ड चैंपियन बनाने वाली पीवी सिंधु ने भी संदेश देकर कहा कि PM Modi के Fit India Movement में वो भी साथ हैं।
From, well, the emotion from Pusarla Venkata Sindhu.
तो सुबह के दस बजने का इंतजार अब पूरे देश को है। ये तय माना जा रहा है कि PM Modi fit India movement की शुरुआत करने के साथ पूरे देश से एक वचन लेंगे। हर बच्चे, हर जवान, हर महिला, हर बुजुर्ग से वचन लेंगे कि वो भारत से आलस, सुस्ती और बीमारी को भगाने में हिस्सा लेगा और रोज थोड़ा वक्त निकालकर खुद को फिट रखने के लिए कुछ न कुछ करेगा। तो क्या आप भी आज के दिन ये शपथ लेने के लिए तैयार हैं? रूपी जैदी के साथ ब्रह्म प्रकाश दुबे, जी मीडिया, दिल्ली।